वेल्कम गाइज आप लोग का मेरे यूटूब चैनल पर सौगत है मैं हूँ दिपेंदर और आज की इस वीडियो में हम लोग इफल्स स्टेटमेंट देखेंगे पाइटन में तो जैसे कि आप लोग मेरे स्क्रीन देख रहे हूँ यह वीजियल स्टूडियो है और इसमें हम लोग यह कोड करेंगे मैंने यहांप कोड इक्जांपल के तौर पे फू भार और फू बार का ऑआङजांपल लिया है बिशिकली वितल स्टेटमेंट हम देखेंगे using this example तो यह use case यह है यहाँ पर कि अगर मेरा जैसे मेरा एक function होगा उस function को मैं input भेजूँगा तो अगर मेरा input divisible by 3 होगा जैसे कि अगर मैंने कोई भी मेरा number मैंने पास किया वो divisible by 3 होगा तो मुझे full print करना है actually हमें full print करना है और अगर वो divisible by 5 होगा तो बियार प्रिंट करना है और अगर वो दोनों से ही divisible है जैसे for example 15 15 is divisible by 3 also with 5 तो हमें full bar print करना है और अगर वो number divisible नहीं है किसी से भी तो हमें जो number हम user ने पास किया वोई number return करना है back तो let's start this तो basically python में if else और एलिफ ऐसे तीन स्टेटमेंट्स होते है if else और एलिफ तो else if नहीं होता एलिफ होता है उसके जगह पे ठीक है तो यहां पे start करते हैं एक function बनाता हूँ मैं पहले तो function के लिए हम def लिखके tab मार देंगे तो tab tab मार देंगे तो उसका definition आ जाएगा यहां पे क्यों नहीं वग कर रहा हूँ पता नहीं तो let's forget about that def और फिर function का नाम तो यहां पे function का नाम मैं फू बार लिख देता हूँ और फिर उसको मुझे एक input देना है तो input के लिए we'll take this number में भी number parameter ले ले लेते हैं और उसके बाद यह हो गया मेरा function का block complete और इसमें मुझे अभी logic लिखना है तो पहला मेरा logic आएगा if मेरा number divisible by 3 तो जो भी number input आया user से it is divisible by 3 that means number mod of 3 equals to equals to 0 अगर यह है तो return return कर दो फू ठीक है जिसे हमने वहाँ पे लिखा है alif मैं हाँ पे alif दे सकता हूँ alif number mod of 5 अगर 5 से divisible है तो return करो so यहाँ पे हमें return करना है bar अगर वो number divisible by 5 होता है तो ठीक है यह हमारा use case है फिर यहाँ पे आएगा alif एक और statement आएगा इसके बाद alif में हम डालेंगे कि वो number अपना दोनों से divisible हो रही जैसे 5 से भी और 3 से भी तो मैं यहाँ पे लिखोंगा number mod of 3 equal to equal to zero and number mod of 5 equal to equal to zero तो अगर यह दोनों statements true है दोनों condition evaluate होती है true तो हमें return करना है foo bar ठीक है यह हमारा use case है और फिर last में हमें अगर यह तीनों condition match नहीं होती है तो हमें एक else statement लिखना है और उसमें हम क्या return करेंगे the number itself तो यहाँ पे आप देख सकते हो use case को if the number is not divisible by any of them then return the number itself तो यहाँ पे हमारा number आ जाएगा ठीक है तो यह होता है हमारा function complete और अब इस function को call करना है तो हम कैसे कर सकते है print करवाते हैं हमें print result देखना है console में, terminal में तो हम इसमें foo bar function को call करेंगे और यहाँ पे parameter में pass कर सकते हैं जो भी हमारा number होगा 5, 7 या 15 जो भी होगा ठीक है तो guys यह मैंने example लिया है आपको यह बताने के लिए if, alif और else का structure right जो भी structure है इस program में जो हमने navigation के तोर पे use किया है यहाँ पे if conditions को जैसे if है अगर यह condition true होई तो यह block इस block में जाएगा otherwise यह alif वाले में जाएगा अगर यह condition false होई तो इसमें जाएगा फिर अगर सारी conditions उसको नहीं मिली false होई तो वो else block में जाएगा but यह बस मैंने आपको just example यहाँ पे बताने के लिए किया था कि if else if का if alif और else का format यह structure तो यह हम achieve सिर्फ if statement से भी कर सकते हैं तो चलो मैं modify कर देता हूँ इस program को only if use करके तो यहाँ पे हमें यहाँ पे तो python जैसे कि आप सब जानते है python एक like linear programming language है right processing वाली language है इसमें आपको line by line statements execute होती है correct तो इसमें syntax और orientation का बहुत बड़ा role है जैसे यहाँ पे मैंने if block शुरू किया तो मैंने यह indentation किया है तो यह if block में आता है वाट इसका next line है यह if में नहीं आएगा right इसके लिए यहाँ पे मुझे else की जरुवत नहीं है अगर मुझे if block से बहार आना है तो मैं बस indentation इस तरह से कर दूँगा कि यह if block के बहार है correct तो यह हो गया और इसको थोड़ा सा readable बना देता हूं यहाँ पे दो condition है हमारी और एक and operator है बीच में right तो यह हो गया हमारा code अब मैं इसको execute करता हूं हम three value डालते हैं उसके पहले मैंचे यहाँ पे आके इसको compile करना पड़ेगा py if else if dot py ठीक है तो यह आगे हमारा result foo तो मैंने क्या pass किया three तो three के लिए क्या आना चाहिए three is number three is divisible by three yes तो foo आ गया अब मैं इसमें pass करता हूं five तो five pass करते हैं तो यहाँ पे faces को compile करते हैं तो बाहर आ गया five वाला second condition met वा तो बाहर आ गया अब मैं pass करता हूं fifteen so fifteen is divisible by three and five both तो क्या आना चाहिए यह foo 12 आ चाहिए so यहाँ पे but यहाँ पे आप देख रहे हो कि foo आया result ऐसा क्यों हो आप friends because three से वो divisible है right fifteen is divisible by three तो जैसे ही वो flow आता है program का यहाँ पे if condition यह true होती है और यह यहाँ से return हो जाता है तो आगे वो जाता ही नहीं logic तो गडबर हो गया है यहाँ पे हम इसको ठीक करेंगे मैं बताऊंगा आपको कैसे ठीक कर सकते है उसको तब तक एक और example देख लेते seven pass करके seven pass कर रहे हैं तो seven किसी से भी divisible नहीं है three से भी नहीं और यह true होने का सवाल ही नहीं है none क्यों आ रहा है यह भी देखना पड़ेगा actually I got it हमने यहाँ पे return statement यूज नहीं किया है ठीक है इसलिए वो none आया okay यहाँ पे हम फिर से इसको run करते हैं और ठीक है और अब हम अपने problem पे जाते हैं कि क्या problem था कि हमने 15 pass किया था तो वो print नहीं कर पा रहा था यहाँ से footprint करके exit हो जा रहा था तो आपको क्या करना है most relevant जो statement है जैसे यह वाला relevant statement इसको उपर ली जाना पड़ेगा because अगर पाइसन में linear programming linear statement execution होता है step by step तो हमें most relevant comment वाला उपर रखना पड़ेगा तो आप क्या कर सकते हो इसको select करके alt और up arrow से इसको move कर सकते हो उपर तो अब क्या होगा जब हम 15 यहाँ पर enter करेंगे तो वो पहले चेक करेगा number 15 is divisible by 3 उसको true मिल जाएगा यहाँ पर जो दोनों से divisible है तो वो प्रॉपर हमको result देगा otherwise वो फिर जाके individually चेक करेगा ठीक है तो let's run it for 15 तो इसने दिया foo bar ठीक है अब हम इसको फिर से चेक कर लेते है 5 के लिए चेक कर लेते है तो bar आया जो कि हमने code किया है properly और इसको एक बार मैं 10 करके देख लेता हूं 10 के लिए कर लेते हैं चेक तो bar आया 10 के लिए तो 10 is divisible by 5 अब हम इसको ऐसा नंबर लेते हैं जो 3 और इससे divisible नहीं है तो 7 ले लेते हैं 8 ले लेते हैं 8 ले लेते है 8 नंबर itself ठीक है तो that's all guys यह है इस वीडियो के लिए इतना ही तो उमिद करता हूं आपको if lf का structure समझ में आया और यह भी समझ में आया कि आपको जो if statements लिखने होते हैं वो most relevant आपको लिखने होते हैं और function भी हमने define किया था तो उमिद करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आयो अगर पसंद आयो तो प्लीज चैनल को subscribe करना और मैं जल्द ही python के और concepts explain करूंगा यहां पर तो तब तब के लिए सीखते रहिए और ऐसे वीडियो में लाता रहूंगा थैंक यू गईस बाइ